गुड मॉर्निंग, नमस्कार, सुप्रभात। आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से electrician funda के यूट्यूब चैनल में। जैसा कि बच्चों आप सभी को पता है कि इससे पहला जो हमने मॉक टेस्ट किया था वो टेस्ट हमने किया था Workshop Calculation and Science के ऊपर, जो कि लाइव टेस्ट किया था हम लोगों ने, है ना। आज का जो हमारा टेस्ट है मॉक टेस्ट, वो हमारा है employability skill के ऊपर, ठीक है। बारी बारी करके हम एक बार employability skill, एक बार हम लोग Workshop Calculation and Science करते रहेंगे, है ना। तो आज की इस employability skill के जो मॉक टेस्ट में हम लोग 25 questions को देखेंगे और सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए फिर इसको शुरू करते हैं। तो शुरू करने के बाद सबसे पहला जो सवाल हमारे सामने आता है, सवाल आता है fish bone chart is also called. तो देखिए बच्चों, जो फिश बॉन्ड डायग्राम जो होता है, ये इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा यूज होने वाला एक डायग्राम होता है, जो कि अगर हम कहें तो ये कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम होता है। यानी जब कोई प्रॉब्लम आती है, कोई मेजर प्रॉब्लम इंडस्ट्री के अंदर आती है, तो उसको सॉल्व करने के लिए हम फिश बॉन्ड डायग्राम का यूज़ करते हैं। तो इसका ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, fish bone chart is also called as causes and effect diagram. चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। सवाल है which one is do in interview etiquette, है ना। यानी इंटरव्यू में आपको क्या करना चाहिए। ऑप्शन ए है dress too casually, lie about ability to get job. Option C है बी कॉन्फिडेंट, या option D too excessive to gesture in gesture, है ना। यानी अगर कहा जाए, सीधे शब्दों में बोला गया है कि आपके लिए इंटरव्यू में क्या चीज़ सबसे बेहतर होगी कि आप कैजुअली ड्रेस पहने, यानी पार्टी वेयर टाइप के ड्रेस को पहने, आप झूठ बोले उस जॉब को लेने के लिए, या फिर आप कॉन्फिडेंट रहें, यानी एकदम विश्वास से भरे हुए रहें, या फिर आप बहुत ज़्यादा मतलब एक तरीके से क्या रहे, उत्साहित रहें। तो यहाँ पर ऑप्शन हमारा सी करेक्ट होगा, बी कॉन्फिडेंट। आपको क्या रहना है, बिल्कुल कॉन्फिडेंट रहना है। तो ऑप्शन सी हमारा यहाँ पे क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। चलिए सवाल नंबर थर्ड है, word that pronounce that the same as announce word but differ in meaning is called. ये सवाल तीसरी बार हम लोगों के सामने रिपीट हो रहा है, जिसको हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है एंड आप सभी को भी इसका आंसर याद हो गया होगा। तो ऐसे वर्ड्स जो सेम आवाज़ को प्रोनाउंस करते हैं, यानी प्रोनाउंसिएशन उनका सेम होता है, बोलने में सेम होते हैं, लेकिन उनके मीनिंग्स अलग होते हैं। जैसा कि पहले मैंने आपको बताया था कि अगर हम यहाँ पर बात करें एक सिंपल शब्द बाई, बी वाई बाई मतलब होता है द्वारा और बी यू वाई मतलब होता है खरीदना। तो ये दोनों ही शब्द के अगर अर्थ देखें तो अलग-अलग है, लेकिन बोलने का तरीका एक ही है बाई। तो ये हमारा ऑप्शन ए करेक्ट होगा, होमोफोन। चलिए अगला सवाल है, under factory act the worker weekly hour should not exceed more than, यानी फैक्ट्री एक्ट के अंतर्गत जो हमारे वर्कर्स होते हैं वो एक सप्ताह में मैक्सिमम कितना टाइम वर्क कर सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं कर सकते। तो देखिए पर डे का होता है आठ घंटे और आठ घंटे मल्टीप्लाई छः करेंगे तो फोर्टी एट आवर्स आएगा। तो ऑप्शन सी हमारा यहाँ पे क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगला सवाल है expansion of S M S. S M S का एक्सपेंशन क्या होता है? तो देखिए एस एम एस का एक्सपेंशन होता है short message service. S M S एक ऐसा सर्विस होता है जिसमें आप छोटे-छोटे मैसेज को भेजते हैं, तो इसका एक्सपेंशन होता है शॉर्ट मैसेज सर्विस। तो ऑप्शन डी यहाँ पे क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगला सवाल सिक्स है और वो है earthquake is measured with the instrument called, यानी भूकंप को मापा जाता है उस यंत्र का नाम क्या है? टेलीग्राफ, बी है सिस्मोग्राफ, ऑप्शन सी है ऑसिलोग्राफ या ऑप्शन डी है बार ग्राफ। तो ऑप्शन यहाँ पे जो चार दिए हुए हैं उसमें से ऑप्शन हमारा सी क्या होगा, करेक्ट ऑप्शन होगा ऑसिलोग्राफ। तो ये ऑप्शन हमारा क्या होगा यहाँ, करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, चलिए अगले सवाल की तरफ चले तो for smart goal S stand for, यानी एस एम ए आर टी में जो हमारा एस है वो किसके लिए स्टैंड करता है? सोशल के लिए, बी साइंटिफिक के लिए, सी स्पेसिफिक के लिए या डी स्ट्रेंथ के लिए। तो स्मार्ट के अंदर जो एस होता है वो हमारा स्पेसिफिक के लिए स्टैंड करता है। तो ऑप्शन जो हमारा सी है वो क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट सवाल है for medium manufacture enterprises the investment in plant and machinery is between, यानी जो मीडियम लेवल के हमारे जो मैन्युफैक्चरर एंटरप्राइजेस होते हैं उनके लिए जो इन्वेस्टमेंट होता है प्लांट के अंदर मशीनरी का वो कितने से कितने के बीच होना चाहिए? तो वो जनरली होता है पाँच करोड़ से दस करोड़ के बीच में। तो ऑप्शन डी हमारा यहाँ क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन डी क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अगला सवाल है which one is a correct channel through which marketers can reach customer. देखिए एक चैनल होता है कि एक जो, अ, मार्केटर होता है वो कस्टमर तक कैसे रीच करता है। तो देखिए ऑप्शन ए है manufacturer retailer wholesaler customer, option B है manufacturer customer retailer, option C है मैन्युफैक्चरर रिटेलर कस्टमर, या ऑप्शन डी है मैन्युफैक्चरर रिटेलर कस्टमर होलसेलर। तो देखिए कायदे में अगर बात करें तो सबसे पहले किसी भी सामान का मैन्युफैक्चरिंग होता है तो वो मैन्युफैक्चरर करता है।
मैन्युफैक्चरर से फिर क्या होता है, होलसेलर परचेज करता है और होलसेलर से रिटेलर परचेज करता है और रिटेलर से कस्टमर परचेज करता है। ठीक है, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि मैन्युफैक्चरर के बाद होलसेलर कहीं भी नहीं है, तो इसलिए हमारा वो वाला पोर्शन जो स्किप हो जाएगा और मैन्युफैक्चरर के बाद आ जाएगा रिटेलर एंड देन कस्टमर। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। दसवां है which one is a social networking site. बार बार बात कर चुके हैं, कई बार रिपीट हो चुका है। तो सोशल नेटवर्किंग साइट जो है वो इसमें से हमारी है फेसबुक। तो ऑप्शन बी यहाँ पे क्या होगा, हमारा करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल है as compare to small scale business large scale business required. यानी अगर हम कंपेयर करें एक स्मॉल स्केल बिजनेस की compare to large scale business, यानी बड़े बिजनेस के नहीं, अगर हम बात करें एक बड़े स्केल के बिजनेस की कंपेयर टू छोटे स्केल के बिजनेस में, तो उसमें क्या होता है, तो सिंपल सी बात है, क्या होगा, लेस नंबर ऑफ पर्सन नहीं हो सकते, लेस नंबर ऑफ कैपिटल हो ही नहीं सकता, more number of people, yes बिल्कुल राइट है ये, क्योंकि अगर आप बड़े बिजनेस में जा रहे हैं तो वहाँ पर जाहिर सी बात है आपको नंबर ऑफ पर्सन भी ज़्यादा चाहिए। तो ऑप्शन सी जो है वो हमारा क्या होगा, करेक्ट होगा। ऑप्शन डी जो दिया हुआ है स्मॉल मशीन एंड टूल्स, ये नहीं होगा, तो ऑप्शन सी हमारा यहाँ क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। During using ATM authentication is provided by customer by entering, यानी आप जब एटीएम पे जाते हैं और एटीएम पे जाने के बाद में आपको जो विड्रॉ करना होता है पैसा, उसके लिए आप एक ऑथेंटिकेशन यूज करते हैं ताकि ये पता चल जाए कि जो आपने एटीएम लिया हुआ है वो आपका ही एटीएम है और आप वह सही व्यक्ति हैं। तो इसके लिए आप क्या प्रोवाइड कराते हैं, वहाँ पे आप पिन प्रोवाइड कराते हैं, है ना। तो ऑप्शन सी यहाँ पे क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा सवाल नंबर बारह का। चलिए अगला सवाल है, in Excel instruction of intersection of row and column is called. तो ये बार बार हम बात कर चुके हैं कि जब हम किसी एक रो एंड कॉलम को इंटरसेक्ट करेंगे तो वहाँ पर हमें क्या मिलता है, सेल मिलता है। तो ऑप्शन ए हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। चलिए, a person who associate with the starting of business is called, यानी ऐसा व्यक्ति जो कोई बिजनेस को स्टार्ट कर रहा हो क्या कहलाता है, मर्चेंट, एंटरप्राइजर, बिजनेसमैन या सेल्स एग्जीक्यूटिव। तो देखिए बहुत सारे लोगों को बिजनेसमैन ऑप्शन लगता है, लेकिन ऑप्शन हमारा बी करेक्ट होगा, एंटरप्रेन्योर, क्योंकि देखिए जब कोई भी आ, नया बिजनेस शुरू किया जाता है तो वहाँ पर क्या है, आपको लॉस भी हो सकता है, प्रॉफिट भी हो सकता है, ठीक है। आपको पता नहीं होता है कि संभावनाएं क्या हैं आगे। तो स्टार्टिंग के अंदर जो हमारा बिजनेस होता है वो एंटरप्रेन्योर के कैटेगरी में आता है। तो ऑप्शन बी हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। चलिए, spreadsheet are saved with extension. तो देखिए स्प्रेडशीट का मतलब एक्सेल शीट की बात कर रहा है और एक्सेल शीट का जो एक्सटेंशन होता है वो डॉट एक्स एल एस होता है। तो ये हमारा ऑप्शन ए करेक्ट होगा। बी ऑप्शन जो दिया हुआ है डॉट डी ओ सी, ये वर्ड के लिए होता है, डॉट पी डी एफ ये पी डी एफ फाइल के लिए होता है, डॉट एम पी थ्री ये सॉन्ग के लिए होता है। तो ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। चलिए, expansion of A T M is everything knows is क्या है कि ए टी एम हमारा क्या होता है, ऑटोमेटेड ट्रेलर मशीन होती है। तो ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। Noise, physical discomfort of hotness और कोल्डनेस कम अंडर, यानी जो हमारा आवाज़ है, फिजिकल डिस्कम्फर्ट है, हॉटनेस है, गर्मी है, सर्दी है, वो किसके अंतर्गत आता है? ऑप्शन ए है कल्चर बैरियर, ऑप्शन बी है लैंग्वेज बैरियर, ऑप्शन सी है पार्टिसिपेशन बैरियर या ऑप्शन डी है एनवायरनमेंट बैरियर। तो आपको सीधे सीधे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि ये हमारे एनवायरनमेंट बैरियर के अंतर्गत आते हैं। तो ऑप्शन डी हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। चलिए, which one is not a vowel, question number 18 है कि which one is not vowel, निम्न में से वोवल कौन सा नहीं है। तो देखिए ए ई आई ये वोवल्स हैं एंड एफ जो है वो कॉन्सोनेंट की, अ, कैटेगरी में आता है। तो ऑप्शन सी हमारा यहाँ पे क्या होगा, करेक्ट होगा, क्योंकि ये वोवल नहीं है। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। तो internship is also term as investor, employer, self employment, employment seeker. तो देखिए इसको हम किस नाम से और जानते हैं, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के नाम से भी जानते हैं। तो ऑप्शन सी जो होगा वो करेक्ट होगा, क्योंकि आप कोई अपना बिजनेस स्टार्ट करते हैं, आप कोई नया स्टार्टअप करते हैं, तो आप अपने आप में एक सेल्फ एम्प्लॉयमेंट होते हैं, है ना। तो ऑप्शन सी हमारा यहाँ पे क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। Which one of the following is not part of three R S. तो देखिए थ्री आर के अंदर क्या आता है, रिड्यूस, रिसाइकल एंड रीयूज, है ना। ये साइकिल्स आपने देखा होगा, रिड्यूस, रिसाइकल एंड रीयूज का। तो इसमें ऑप्शन जो सी है वो नहीं आता है, तो ये ऑप्शन यहाँ से करेक्ट हो जाएगा कि जो ये हमारा रीजनरेट है वो पार्ट ऑफ थ्री आर नहीं है।
ठीक है, चलिए अगला सवाल है हमारा, in M S Paint which extension is not supported, यानी एम एस पेंट के अंदर कौन सा एक्सटेंशन हमारा सपोर्ट नहीं करता है। तो एम एस पेंट के अंदर हमारा वही एक्सटेंशन सपोर्ट करता है जो हमारे इमेज के लिए सपोर्टिंग एक्सटेंशन होते हैं, जैसे कि dot G P E G, dot G I F, dot P N G. तो यहाँ पर हमारा डॉट डी ओ सी सपोर्ट नहीं करेगा, तो ऑप्शन बी जो होगा वो हमारा करेक्ट होगा, क्योंकि इसके अलावा जो है वो इमेज के ही फॉर्मेट्स हैं। ये हमारा डॉक्यूमेंट का फॉर्मेट है जो कि एम एस वर्ड में यूज होता है, तो ऑप्शन बी हमारा होगा करेक्ट आंसर, क्योंकि ये हमारा पेंट सपोर्ट नहीं करेगा। चलिए अगले सवाल की तरफ चले, what is the cell address of fourth row and fourth column. तो देखिए फोर्थ रो की अगर हम बात करें एंड फोर्थ कॉलम की, तो क्या होगा, देखिए ए बी सी डी, यानी चौथे में क्या आ गया, डी आ गया और फोर्थ, तो ये ऑप्शन हमारा सी करेक्ट होगा, डी फोर। ऑप्शन जो सी होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा, डी फोर। ठीक है, सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, what should come next after selecting the solution in problem solving process, यानी जो हमारा प्रॉब्लम सॉल्विंग, जो हमारा प्रोसेस होता है उसमें जब हमें कोई भी सॉल्यूशन जब सेलेक्ट कर लेते हैं तो क्या प्रोसेस आता है उसके बाद next look for alternate, option B root cause analysis, option C है identify the problem and option D है इंप्लीमेंट द सॉल्यूशन. तो देखिए जब आपको कोई सॉल्यूशन मिल जाता है तो आप उसको क्या करते हैं, इंप्लीमेंट करते हैं। तो ऑप्शन जो डी होगा वो हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, चलिए लास्ट क्वेश्चन है और वो लास्ट क्वेश्चन क्या है, which one not an element of three P of public speaking. ठीक है, तो ऑप्शन है prepare, practice, poses and perform. तो ऑप्शन सी यहाँ पे क्या होगा, करेक्ट होगा। पॉजेस जो हमारा है वो हमारा three P public of public speaking के अंतर्गत नहीं आता है, तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, तो ये हमारा पूरा टेस्ट हो गया। अब इस हम टेस्ट को क्या करेंगे, सबमिट कर देंगे। तो उम्मीद करते हैं बच्चों आपको ये पूरा टेस्ट समझ में आ गया होगा कि और आपको सारी जो टेस्ट के आंसर्स हैं, क्वेश्चंस के आंसर्स हैं वो आपको मिल गए होंगे। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के साथ शेयर करें। ठीक है, अगर आप चैनल के साथ नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। तो बच्चों मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।